लखनऊ के हजरतगंज में मंगलवार शाम को पाँच मंजिला बिल्डिंग ढह गई। ये बिल्डिंग लखनऊ के वजीर हसन रोड थी। इसका नाम अलाया अपार्टमेंट था। बिल्डिंग गिरने के बाद चारों तरफ चीख पुकार मच गई। मलबे में दबे लोगों को बाहर निकालने के लिए भारतीय सेना के जवानों को मोर्चा संभालना पड़ा, जिसमें सपा प्रवक्ता अब्बास हैदर की मां और पत्नी की मौत हो गई। इसके अलावा करीब 16 लोग घायल हैं, जिसका अस्पताल में इलाज चल रहा है। अलाया अपार्टमेंट की बिल्डिंग गिरने के 24 घंटे बाद LDA प्रशासन की बड़ी लापरवाही सामने आई है। वहीं लोग बिल्डिंग के नक्शे पर भी सवाल खड़ा कर रहे हैं। अलाया अपार्टमेंट को गिराने का आदेश 2 अगस्त 2010 को तत्कालीन विहित प्राधिकारी राकेश कुमार मिश्र ने दिया था। इसके बावजूद इस बिल्डिंग को अभी तक नहीं गिराया गया। अगर LDA प्रशासन तब जाग गया होता तो शायद आज दो लोगों की जान बच जाती। इतना ही नहीं, LDA अधिकारी ने दो बार इस बिल्डिंग के नक्शे को रिजेक्ट कर दिया था। इसके बाद भी बिल्डिंग बन गई। LDA दस्तावेज के मुताबिक साल 2010 में डेवलपर ने बिल्डिंग का कंपाउंडिंग नक्शा जमा किया था, तब LDA ने निरस्त कर दिया था। कंपाउंडिंग नक्शा तभी जमा होता है जब बिल्डिंग का निर्माण नक्शे के मुताबिक न किया गया हो। ऐसे में आशंका है कि इमारत का निर्माण बिना नक्शे की कमियां दूर किए करा लिया गया। फिलहाल LDA बीसी ने जांच के आदेश दिए हैं। शुरुआती जांच में पाया गया कि अलाया अपार्टमेंट का पूरा टावर 9 इंच के पिलर पर खड़ा किया गया था। यही नहीं, इसके कुछ पिलर पर कई दिनों से दरारें भी दिख रही थीं। वहीं स्थानीय नागरिकों का कहना है, बिल्डिंग के बेसमेंट में कई दिनों से पिलर की मरम्मत का काम चल रहा था। ऐसे में आशंका जताई जा रही है कि इस दौरान हादसा हुआ है और पूरी इमारत गिर गई। वहीं मौके पर पहुंचे LDA इंजीनियरों ने भी मलबा देखकर बताया कि घटिया निर्माण होने की वजह से यह इमारत 10 साल में ही गिर गई। इस अपार्टमेंट को यजदान बिल्डर ने बनाया था। यजदान बिल्डर के मालिक सायम और फहद यजदानी हैं। वहीं अलीम चौधरी और शराफत अली डायरेक्टर हैं। याजदान डेवलपर्स के मुताबिक आठ साल पहले उनका इस इमारत में कार्यालय था, जो अब बंद हो गया है। LDA प्रशासन ने अब याजदान बिल्डर की तीन और बिल्डिंग चिन्हित की है। इन पर भी कार्रवाई करने की तैयारी कर रही है।
डीजीपी डीएस चौहान ने कहा कि बिल्डिंग का निर्माण घटिया स्तर पर किया गया था, इसके गिरने के पीछे यही कारण हो सकता है। उन्होंने कहा कि बिल्डिंग के ऊपर के दो फ्लोर के लिए भी अनुमति नहीं ली गई थी, इसके बावजूद पाँच मंजिला इमारत बना दी गई। जांच की जा रही है, जो दोषी होगा उस पर कार्रवाई की जाएगी।